स्वागत है आपका मेरे इस ऑल इन वन चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक बार फिर से आज का जो pensioners और ex-servicemen का के लिए जो लेटेस्ट ऑर्डर आया हुआ है उसके बारे में बात करेंगे। और जैसा कि आप देख सकते हैं कि डेडलाइन को एक्सटेंड कर दिया गया है। हम बात करेंगे कि इससे pensioners और ex-servicemen का क्या बेनिफिट होने वाला है और किस तरीके से जो ये एक्सटेंशन ऑफ डेडलाइन है वो किस तरीके से बेनिफिशियल रहेगी, किन किन pensioners को ये बेसिकली सभी ex-servicemen जिसमें कि डिफेंस pensioners हैं उन सब के लिए जो है ये एप्लीकेबल है। और साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको जो इसका पूरा का पूरा ऑर्डर की कॉपी है वो ज़रूर दिखाऊंगा, जिससे कि आपको एग्जैक्टली पता चल सके क्या इस आ, क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिखे गए हैं और उसके बेस पे ही जो है आगे आप काम कर सकते हैं। और इसके अलावा दोस्तों, जैसा कि मैं हर वीडियो में कहता हूं कि जो भी आप ऑफिस ऑर्डर देखते हैं उसको ज़रूर कंफर्म कीजिए, चाहे वो किसी भी चैनल पे देखते हैं, जिससे कि आपको हमेशा एक्चुअल इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय ना लेते हुए बात करते हैं आज के इस इम्पॉर्टेंट अपडेट की। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे। और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं, ये बेसिकली ex-servicemen जिन्होंने ECHS या जो सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ है जिन्होंने ECHS ले रखा है उनके लिए जो है टाइम टू टाइम पे जो अलग-अलग अपडेट्स आते रहते हैं, उसी में जो है जितने भी ECHS के बेनिफिशरीज़ हैं, क्योंकि कोविड नाइन्टीन में वो बाहर जाके मेडिसिन नहीं ले सकते, तो टाइम टू टाइम जो है जो डेट है जो कि वो सेल्फ परचेज कर सकते हैं उसके ऊपर जो है अलग-अलग इंपॉर्टेंट अपडेट आते रहते हैं। दोस्तों, मैं आपको दिखाता हूँ अभी जो लेटेस्ट अपडेट है, इसमें आप देख सकते हैं कि reimbursement of medicine special sanction in view of the COVID nineteen, एक बार फिर से स्पेशल सैंक्शन मिल चुका है। और अब जो है ये स्पेशल सैंक्शन क्या होगा कि इससे पहले जैसा कि आपको पता था कि इकतीस जुलाई तक अगर आप कोई भी अपने आप जो मेडिसिन खरीदते हैं उसका रीइंबर्समेंट जो है एक साथ आप इकतीस जुलाई तक कर सकते थे। In view of increasing cases, अभी क्या हो रहा है, केसेस और बढ़ रहे हैं, इसकी वजह से क्या है कि दोबारा से जो है बाहर निकलना मुश्किल है। इसी वजह से जो है एक बार फिर से स्पेशल सैंक्शन आया हुआ है। और इस टाइम पे आप देख सकते हैं कि one time sanction is hereby accorded to reimburse the above expenditure under individual reimbursement of medical claim. तो जो भी आपका मेडिसिन खरीदते हो आप, उसका जो है एक बार फिर से वन टाइम आप जो है रीइंबर्समेंट करवा सकते हो।
और the reimbursement will be done as per guidelines issued by ECHS vide letter this. और अब इसकी जो डेट है उसको जो है आप देख सकते हैं इसमें कि थर्टीएथ सितंबर कर दी गई है। ECHS beneficiaries as well as minimizing footfalls at ECHS polyclinic. The ECHS beneficiaries जो है the medicine lasting till 30 September 2020 based on upon the prescription. दोस्तों ये जो मेडिसिन है जो है आप थर्टी सितंबर तक जो भी है आपके पास टाइम है जिसमें कि आप क्लेम ले सकते हैं। तो इससे पहले जैसा कि मैंने आपको बताया कि इकतीस जुलाई था, but still since the condition is not good and the number of cases are increasing day by day, so government just want to make sure that whatever medicine you have purchased that should be available, and the deadline is increased, so by 30th of September, uh, you can submit the bills. दोस्तों ये था आज का इम्पोर्टेंट अपडेट, uh, सभी pensioners और ex-servicemen के लिए। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.